हलो फ्रेंट्स अब हम आपके रिलाए हैं सेलेब्रिटी नियूज दिव्या अगरवाल वीडियो मुझे कोई शरम नहीं है दिव्या अगरवाल ने अनुरा कश्यप को भेजा खुला ख़त और मांग लिया काम दिव्या अगरवाल सोशल मीडिया पर एक्टिव रहती हैं वहाँ वा अपने दिलकश फोटोस और वीडियो से फैंस को दिवाना बनाती रहती हैं लेकिन इस बर उन्होंने वीडियो बना कर अनुरा कश्यप से काम मांग लिया है हालांकि उसके लिए वह आडिशन देने के लिए भी तयार है उन्होंने पूछा कि डारेक्टर बताएं कि कैसे करना है अक्टर जिव्या अगरवाल बिग बॉस ओडिजी जीने के बाद किसी बड़े प्रजेक्ट में नजर नहीं आए दिखी तो बस कुछ एक म्यूजिक वीडियो में नहीं तो दूर दूर तक कहीं नहीं देखा जाये तो वह एक तरह से बेरोज़कार है हाथ खाली है वैसे खबरों में तो बनी रहती है लेकिन उनको मन चाहा काम मिल नहीं पा रहा है सुभाव सिवा मुफट हैं जिसके बारे में सब जानते ही हैं अब ऐसे में उन्होंने सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर किया है और अनुराग कश्चप से प्रोजेक्ट मांग लिया देविया अगरवाल ने महनत हिम्मत करते हुए एक वीडियो शेयर किया इसके जरीए उन्होंने फिल्म नदेशक अनुराग कश्चप से मदद मांगी उन्हें रिक्वेस्ट की कि वो उनकी मदद करें कि वो कैसे आडिशन में जा सकती है और अनुराग के जैसे सही काम हासिल कर सकती है दिविया ने वीडियो शेयर करके कैप्शन में लिखा काम मागोंगी सब के सामने मुझे कोई शरम नहीं उसमें वो कह रही है कि मैं अनुराग कश्चप को एक खुला खत भेज रही हूँ मैं पिछले 15 साल से इस इंडस्ट्री में हूँ मैंने बहुत सारा काम किया है अभी मुझे बहुत काम मिल रहा है दिवेह आगर्वाल ने बनाया वीडियो दिविया कहा मुझे काम मिल रहा है लेकिं उसमें कभी WILDINC कुदने के लिए कहा जा रहा है तो कोई लड़ने का सीन मिल रहा है रियालिटी शोज और टीवी सीरियल्स भी आफर हो रहे हैं इसको करने में कोई तकलीप नहीं है लेकिन मैं ऐसा कर चुकी हूँ इसलिए अब मैं कुछ ऐसा करना चाहती हूँ जो मेरे दिल को मंजूर हो मैंने आपको प्रित मेशल मीडिया की मदद से मैं आपको एक खुला पत्र भेज रही हूँ मैं यह नहीं कह रही कि मुझे आप वेब शो दीजिए या फिल्म दीजिए ऐसा कुछ भी नहीं कह रही मुझे यह बताएं कि आउडिशन के लिए कैसे दूप क्यों कि 15 सकते काम करने के बाद मुझे नहीं पता सही शक्स अभी मेरे पास काम को लेकर नहीं आया इसलिए मैं क्लूलेस हूं आप बस मुझे एक दिन में ओडिशन के लिए दें फिर चाहें मुझे 10-20-50 दें मुझे परवा नहीं है मुझे बहुत काम मिल रहा है लेकिन मुझे यह नहीं चाहिए कि मुझे जिस पॉलो करते हैं वो प्लीज इसे अनुराक श्यब तक पहुंचाएं क्योंकि मैं ऐसा ही कुछ करना चाहती हूं नया साल है नई मैं हूं लेकिन बहुत मुफट और आपसे जल्द मुलाकात होगी इसकी उम्मीद कर रही हूं यह थी सेलिबरिटी न्यूस ऐसे और झाल